हाय गाइस, कैसे हो आप सब? Just took an amazing shower. तो अब मुझे मेरे बालों को ड्राई भी करना है और स्टाइल भी करना है। कितना टाइम कंज्यूमिंग होता है, पहले आप ब्लो ड्रायर के साथ बालों को ड्राई करो, फिर बाद में आप इसको स्ट्रेटनर के साथ स्ट्रेट करो। It took a lot of time and effort. तो कितना अमेजिंग होगा जब हम ये दोनों चीज़ों को साथ में कर लें। मैं यहाँ पे यूज़ करूँगी Agaro volumizer hair dryer. Model number है H V two one seven nine. Ceramic tourmaline coating brush head आपको मिल जाएगा। Three heat and two speed settings आपको मिल जाएंगी। एक्टिवेटेड चारकोल ब्रिसल्स हैं, twenty four carat gold styling surface है for even heat distribution. Anti scalding tip है। साथ साथ में गाइज आपको ionic technology to reduce frizz and साथ साथ में आपको स्पाइरल पावर कोड मिल जाएगा। गाइज जैसे पार्लर में या फिर बड़े बड़े सैलून में वो यूज़ करते हैं ना वॉल्यूमाइजर हेयर ड्रायर, जो साथ साथ में आपके बाल को ड्राई करता है, स्टाइल करता है, एकदम प्रोफेशनल लुक आपको मिलेगा, वो भी घर बैठे आपके अपने कंफर्ट जोन में। You can see the plug, आपको टू पिन प्लग मिल जाएगा जो आपका कहीं पे भी लग जाएगा। वायर आप इसकी देख सकते हो, थ्री सिक्सटी डिग्री ये you know move करती है, रोटेट करती है, विच इज़ ईजी। और इसकी वायर भी काफ़ी लंबी इन्होंने दी हुई है। आप यहाँ से इसको रोटेट कर सकते हो, आप अपनी स्पीड सेटिंग्स को चेंज कर सकते हो, हीट सेटिंग्स को आप अपना चेंज कर सकते हो, ऑफ कर सकते हो। Very easy to use, very convenient product है, कोई भी इसको यूज़ कर सकता है। अगर आप बिगिनर हो ना तो भी आप यूज़ कर सकते हैं। And look at the beauty, मतलब मुझे इसका कलर बहुत अच्छा लगता है ना, gold colour and very beautiful. Nylon bristles हैं राउंडेड टिप्स के साथ जो क्विकली डीटेंगल करेंगे आपके बालों को। एंड बोर टफ्ट ब्रिसल्स है जो जेंटली स्मूथ आउट करेंगे आपके बालों को। चलो जी, अब इस अमेजिंग प्रोडक्ट को यूज़ करके देखते हैं। तो पहले तो क्या किया ना गाइस, मैंने नॉर्मल एक हल्की सी ना कॉम्ब अपने बालों में ना नॉर्मल सा ब्रश मैंने यूज़ कर लिया ताकि ईजी रहे मुझे ये प्रोडक्ट को यूज़ करना। तो हल्का हल्का सा मैं एक कॉम्ब यूज़ कर लूँगी। आप चाहो तो गाइस आप ना सेक्शन कर सकते हो अपने बालों का, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे सेक्शन नहीं किया क्योंकि मुझे थोड़ा जल्दी करना था, तो मैं आपको ये भी तरीका बता देती हूँ। आप बिना सेक्शन के जस्ट टू पार्ट कर लो अपने बालों को, ठीक है, सेंटर पार्टीशन करके। And you just have to comb, you just आपको सिर्फ वॉल्यूमाइजर हेयर ड्रायर को ना अपने बालों से ऊपर से नीचे लेके जाना है। आप सिर्फ ऐसे करोगे ना, आप देखोगे आपके बाल साथ साथ में ना सूखते भी जाएंगे, ड्राई भी होते जाएंगे एंड आपके बालों में ना फ्रिज भी गायब होता जाए, एकदम स्ट्रेट होते जाएंगे आपके बाल। अगर आपको जल्दी जल्दी कहीं जाना है ना गाइज एंड आपको अपने बालों को ड्राई भी करना है, साथ साथ में स्टाइल भी करना है, वॉल्यूम भी ऐड करना है, तो try this product, this is so amazing. एक तो फास्ट ड्राई करता है, वॉल्यूम भी ऐड करता है, साथ साथ में ना आप चाहो तो आप इसके साथ वेवी लुक भी अचीव कर सकते हो। बालों को स्मूथ करने में एंड फ्रीजीनेस को रिड्यूस करने में आपको हेल्प करेगा। एंड टेंशन मत लो, ये बिल्कुल भी गर्म नहीं लगता है।
क्योंकि जो हीट निकलती है ना गाइस, वो ब्रश में ना बहुत डिस्ट्रीब्यूट की गई है अच्छी तरह से, ताकि वो आपके एक एक बाल को अच्छी तरह से ड्राई कर सके ना, आपके स्कैल्प को हीट भी ना करे। हेयर ड्रायर में क्या होता है ना गाइस, एक कॉन्सेंट्रेटेड नोजल होता है जो आपके स्कैल्प को, बालों को थोड़ा सा हीट कर देता है ज़्यादा ही। अच्छा, दोनों तरफ में आपने डिफरेंस देख ही लिया, कितने इधर स्ट्रेट लग रहे हैं बाल और कितने मैनेजेबल नज़र आ रहे हैं। तो चलो अब दूसरे साइड में हमने जस्ट कॉम करना है। एंड गाइज अगर आपके कर्ली हेयर है ना तो उसके लिए भी बहुत अच्छा वाला ये प्रोडक्ट है। अगर आपको थोड़ा सा अपने लुक को चेंज करना है तो कर्ली हेयर वाले भी इसको अच्छी तरह से यूज़ कर सकते हैं, आपको भी स्ट्रेट लुक मिलेगी। ये आपके बालों को ना एकदम इवनली स्ट्रेट करता है, बिल्कुल भी बम्प्स नहीं आपके बालों में नजर आएंगे। And three heat and two speed settings है इसके अंदर, तो आप अपनी नीड के अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हो। Use low setting for fine and thin hair, high setting for thick and coarse hair, use cool setting to lock in the style. And guys best part पता है क्या है, ये जो प्रोडक्ट है ना बिगिनर फ्रेंडली है। मतलब अगर आप बिगिनर हो, पहली बार अगर आप यूज़ करो तो भी आप इसको बहुत अच्छे तरह से यूज़ कर लोगे। लाइट वेट है, ईजी टू यूज़ है। लुक एट द रिजल्ट्स, आप रिजल्ट्स देखो। जस्ट मैंने एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं एफर्ट किया, आ, ना मैंने दो बार अपना टाइम लगाया कि पहले मैं इसको ब्लो ड्राई करूँ फिर स्ट्रेट करूँ। मेरे बाल दोनों काम मैंने साथ साथ में कर लिया। अच्छा, बालों में ना थोड़ा सा वॉल्यूम कैसे ऐड करना वो मैं आपको दिखाती हूँ। पहले आप अपने बालों को थोड़ा सा ना स्ट्रेट कर लो अच्छी तरह से, फिर आपने जो आपका क्राउन एरिया है ना वहाँ से आप अपने बालों को थोड़ा सा ऐसे ऊपर की तरफ उठाओ। आप हीट प्रोटेक्शन मिस्ट यहाँ पे स्प्रे कर सकते हो। तो थोड़े थोड़े बालों को ना आप ऐसे ही लेके ना जस्ट ऐसे ही आप कॉम्ब करते रहो इसके साथ। इसके जो ब्रिसल्स है ना guys, they are boar bristles, तो आप अपने रूट्स के क्लोज भी जा सकते हो। ये आपके स्कैल्प को बिल्कुल भी बर्न नहीं करेगा, ओवर हीट नहीं करेगा। And look at the result, आपको नज़र आ रहा है मेरे बाल बहुत ही ज़्यादा वॉल्यूम ऐड हो गया मेरे बालों में, हैवी नज़र आ रहे, इतने हैवी हैं नहीं वैसे एक्चुअल में मेरे बाल जितने ये नज़र आ रहे हैं, एकदम स्ट्रेट एकदम स्मूथ नज़र आ रहे हैं। Okay guys, I tell you मुझे टोटल कितना टाइम लगा। मुझे सेवन टू एट मिनट्स, या शायद मैंने वो भी ज़्यादा बोल दिया अपने बालों को स्टाइल करने में, नहीं तो यूजुअली अगर आप ब्लो ड्राई करने बैठो तो उसमें ही दस मिनट लग जाते हैं। तो सेवन टू एट मिनट्स में मैंने अपने पूरे बालों को ड्राई भी कर लिया, स्टाइल भी कर लिया, एकदम पार्लर लाइक लुक आ गई है, वो भी घर बैठे अपने कन्वीनियंट में। तो और आपको क्या चाहिए, डेफिनेटली आप अगारो का हेयर वॉल्यूमाइजर ड्रायर को ज़रूर यूज़ करो। एंड आप इसके साथ वेवी लुक भी क्रिएट कर सकते हो। तो जब भी आप कुछ भी you know look create करते हो यूजिंग this product, आप मुझे ज़रूर टैग करना INSTAGRAM पे, एंड आप अगारो को भी ज़रूर टैग करना। एंड या this is the final look, final result. आपको कैसा लगा कमेंट डाउन करके आप ज़रूर बताना। प्रोडक्ट के Purchase Links मैंने आपको डाल दिए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में।
वर्थी प्रोडक्ट है, आप एक बार इसको बाय करोगे सालों साल ये आपके साथ रहेगा। आप इसको ट्रैवलिंग के लिए भी अपने साथ कैरी कर सकते हो। आपको दो दो चीज़ें लेके जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि पहले आपको एक हेयर ड्राई भी लेके चलो, स्ट्रेटनर भी लेके चलो। आप सिर्फ एक प्रोडक्ट को अपने बैग में डालो and you are just sorted. मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, love you.